आप सभी इस वक्त बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर कैडिला हेल्थ केयर के बारे में। इस स्टॉक से रिलेटेड दोस्तों हम यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट पर डिस्कस करेंगे, जैसे कि रिजल्ट और दोस्तों यहाँ पर जो अदर एक्टिविटीज़ कंपनी में हो रही है और इस स्टॉक में इंप्रूवमेंट कब तक आएगी और इसके पीछे रीज़न क्या रहेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए थोड़ा सावधान रहकर दोस्तों यहाँ पर आप अंडरस्टैंडिंग करना, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि कंपनी में कब क्या हो रहा है, कब स्टॉक गिर रहा है, कब आगे जाएगा, परफॉर्म करेगा या नहीं करेगा, इसके टारगेट क्या रहेंगे, ये सबको देखना पड़ता है। आप यहाँ पर ऑब्जर्वेशन नहीं करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपके हाथ से जो प्रॉफिट होता है वो लॉस में कन्वर्ट हो जाएगा। इसलिए कहता हूँ कि याद रखिए, कोई भी शेयर आप यहाँ पर दस रुपये की इन्वेस्टमेंट करें Stock Market में खुद से, जैसे कि लोग करते देखिए S I P mutual fund से, तो उसमें कोई डाउट नहीं। बट यहाँ पर आप खुद से निवेश कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि आप एक्टिव रहिए। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं क्या हो रहा है इस कंपनी में। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। पहले यहाँ पर हम बात कर लेते दोस्तों इसका यहाँ पर एक महीने का परफॉर्मेंस। आपको यहाँ पर बता दो, करेक्शन इसने यहाँ पर लगातार करना स्टार्ट कर दिया दोस्तों, और यहाँ पर स्टॉक पिछले कुछ दिनों से तो ज़्यादा ही यहाँ पर करेक्शन में देखने को मिलता है। करेक्शन बोल तो दो परसेंट एक परसेंट से गिर रहा है, बट गिर रहा है, कंटिन्यूटी देखने को मिली है। जैसे इसने तेज़ी में कंटिन्यूटी नहीं दिखाई, बट यहाँ पर गिरावट में ज़रूर दिखा रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सिक्सटी थ्री से ये डाउन प्राइस पर चल रहा है पिछले एक महीने से। और दोस्तों छः महीने की बात करें तो बारह परसेंट से डाउन है स्टॉक। बहुत यहाँ पर निवेशक ने जिसने भी टॉप लेवल पर खरीदा ये न्यूज़ सुनकर, जैसे कि कोविड नाइन्टीन के वैक्सीन के बारे में, तब वो यहाँ पर अच्छे खासे लेवल पर, कोई तो निवेशक के कमेंट आए थे मुझे और वो बता रहे थे कि हम छह सौ प्लस में खरीदे सर। तो देखिए उनका भी यहाँ पर सौ रुपये पर शेयर पर लॉस हो रहा है। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात कंपनी में यहाँ पर नजर आ रही है। तो इसको आप नोटेड करना दोस्तों कि इसमें अभी यहाँ पर आप और भी चीज़ें समझिए, इसमें स्ट्रैटेजी कैसे रहेगी और ये परफॉर्म कब करेगा वो मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर देखिए इसमें वॉल्यूम बेसिस पर बात करें तो इसमें हो क्या रहा है, यहाँ पर देखना साढ़े तीन लाख के करीब का इसमें डिलीवरी उठाया गया है, वो भी फ्राइडे के दिन तीस परसेंट का वॉल्यूम है। और इसमें ग्यारह लाख का जो trading था पूरे दिन में का ट्रांजेक्शन, इसमें बाइंग सेलिंग सब कुछ होता है। तो परसेंटेज वाइज बात करें ना तो देखिए ग्यारह लाख जो क्वांटिटी बेची गई यहाँ पर खरीदी गई, ये दोनों में दोनों भी होती है, तो उसमें से देखिए खाली तीस परसेंट वैल्यूम यहाँ पर बाइंग का है, तो इसमें देख सकते हैं सत्तर परसेंट का सेलिंग का है, इसलिए स्टॉक गिरा है। इसलिए याद रखिए कि वॉल्यूम कैसे चेक करना है और क्या देखना है वो आपको समझ में आना चाहिए। अभी आज की बात करें, आज की लेटेस्ट न्यूज़ है दोस्तों यहाँ पर साढ़े ग्यारह बजे की, तेईस अक्टूबर की, पीएम मोदी जी ने सात ऐसी इंडिया की जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन मैन्युफैक्चरर कंपनीज है इंडिया में जो प्रोवाइड कर रही हो, यहाँ पर इंडिया में उनकी वैक्सीन यूज में है ऐसे कंपनी के साथ, तो उसमें देखिए जायडस कैडिला जो है हमारे लिए इंपॉर्टेंट कंपनी है क्योंकि हमारे पास शेयर है बोलकर ऐसा मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ कि आप समझिए कि इसकी जो वैल्यू है कंपनी की वो अच्छी है। क्यों दोस्तों? क्योंकि देखिए कंपनी के पास जो बेनिफिट है, कंपनी जो मैन्युफैक्चरिंग कर रही है उसके फ़ायदे इसको मिलेंगे। खुद के ही यहाँ पर वैक्सीन है और खुद ही भी वैक्सीन का मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं। इसमें देख भारत, इसमें देख सकते हैं भारत बायोटेक, डॉक्टर रेड्डी लैब्स, ऐसे अलग अलग इंडियन कंपनीज है। और दोस्तों वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग में जो सात कंपनी वेटेज दे रही है उनको फ़ायदे मिलेंगे, क्योंकि आने वाला समय उनके लिए रहेगा। क्योंकि देख सकते हैं आप यहाँ पर लगातार अब यहाँ पर जो कंटिन्यू इंप्रूवमेंट हो रही है वैक्सीन के बारे में और अवेयरनेस जो यहाँ पर लोगों को ज़रूरत समझ में आ रही है तो वो हमें देखने को मिलता है। और इसमें देखिए ब्रोकरेज ने यहाँ पर इसके जो टारगेट दोस्तों बताए वाले आपको नजर आ जाएंगे यहाँ पर कितने राउंड फिगर 700 के करीब के। और ये स्टॉक यहाँ पर चल रहा है अभी 500 पर, 200 रुपये का पर शेयर पर डिस्काउंट है, ये भी याद रखना। अब यहाँ पर इसमें दोस्तों यहाँ पर बड़े निवेशक ने क्या किया, बड़े निवेशक बोले तो देखिए इसमें प्रमोटर होते हैं, फॉरेन निवेशक होते हैं, एफ आई एस जो हम कहते हैं, म्यूचुअल फंड, इंश्योरेंस कॉरपोरेशन, जो ये आपको स्टेक देखने को मिल रहा है क्या यहाँ पर सिक्स परसेंट का, उसमें का सबसे ज़्यादा स्टेक लाइफ इंश्योरेंस कंपनी का है जिसे हम एल आई सी कहते हैं दोस्तों। और आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि उन्होंने फिलहाल स्टेक खरीदा है, जो मैंने आपको पिछले बार बताया कि उन्होंने यहाँ पर इंटरेस्ट दिखाया इस कंपनी में। और आपको बता दो यहाँ पर आप देख सकते हैं फॉरेन निवेशक ने भी यहाँ पर देखिए स्टेक कम किया, उन्होंने बढ़ाया नहीं बट कम किया। उनके पास चार परसेंट का स्टेक है, म्यूचुअल फंड के पास भी चार साढ़े चार परसेंट के ऊपर का स्टेक है। उन्होंने देखिए यहाँ पर एक परसेंट का स्टेक कम किया। इस कंपनी में दोस्तों ऐसे चार बड़े निवेशक नजर आते हैं जो इसमें से स्टेक कम कर रहे हैं। इसमें नॉन इंस्टीट्यूशनल investor मीन्स जो रिटेल investor है वो भी इंक्लूड है जो कम करने में, और बढ़ाने में देखिए किसका हाथ है यहाँ पर इंश्योरेंस कॉरपोरेशन का। तो ये आप समझ सकते हैं थोड़ा यहाँ पर जिनको पता है कंपनी के अंदर फायदे कैसे हैं वो यहाँ पर फोकस में रख रहे हैं। और मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि आपको इस कंपनी में लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही ज़्यादा सोचकर निवेश करने की ज़रूरत नहीं है। वैक्सीन का असर रहेगा तब तक ही है, आप इससे अच्छा अदर स्टॉक सेलेक्ट कीजिए बोलकर। और आपको अभी भी कहूँगा दोस्तों, आप इसमें इन्वेस्टेड हो तो थोड़ा बहुत आपकी क्वांटिटी है तो अदर स्टॉक पर अभी फोकस करना स्टार्ट कर देना, ज़्यादा इसमें इंटरेस्ट दिखाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर वैक्सीन बेसिस पर जब तक ये वैक्सीन का परफॉर्मेंस रहेगा, असर रहेगा, रिजल्ट में देखने को मिलेगा, तभी ये परफॉर्म करेगा। अभी और इसके बारे में बात करूंगा मैं। ये देखिए रिजल्ट आने वाले कब है, 29 अक्टूबर पर। और दोस्तों आपको कहूँगा यहाँ पर 29 अक्टूबर को जो रिजल्ट आएंगे ना, तब इसमें यहाँ पर आपको जैसे रिजल्ट का परफॉर्मेंस रहेगा वैसे ही रिजल्ट खराब आ गए दोस्तों तो ये स्टॉक साढ़े चार सौ के करीब आ सकता है। इसलिए कह रहा हूँ प्रॉपर तरीके से सावधान, इसलिए तो कहा मैंने कि आप यहाँ पर समझे बोलकर, क्योंकि आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि इसके रिजल्ट कितने पावरफुल आ सकते हैं, नहीं आ सकते। यहाँ पर आप समझदारी से अंडरस्टैंडिंग करना, क्योंकि कंपनी का बिजनेस आपको पता है कि वैक्सीन के पहले कोई बड़ा यहाँ पर इंप्रूवमेंट नहीं है उनके पास, ना अर्निंग का सोर्स थोड़ा ज़्यादा नहीं है। बोल तो जैसे बहुत ही ज़्यादा, जैसे कि एफएमजीसी की कंपनी के जो प्रोडक्ट बेचे जाते हैं बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती है। और यहाँ पर देखिए हेल्थ केयर में अभी कैडिला हेल्थ केयर ने जो अपना रिसर्च किया उसमें भी टाइम टाइम चलेगा उनका वैक्सीन के बारे में, और उसके बाद अभी उनको अभी फ़िलहाल वैक्सीन बनाना, बाद में से वो ट्रायल में आना और उसके बाद में बेनिफिट मिलना, ये ऐसी प्रोसेस लेंदी है, ये आपको याद रहना चाहिए। इसलिए दोस्तों मैंने आपको कहा कि आप पूरी बातें समझिए, सावधान रहिए और इस कंपनी में आपको अभी समझ में आ गया होगा कि क्या-क्या होने वाला है और इसमें आप यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए निवेश कर सकते हैं, तो कंटिन्यू करना। आपको यहाँ पर लगता है हमारे पास अभी वक्त नहीं है, हम यहाँ पर जो तेज़ी से भाग रहे हैं उनके साथ जाना चाहते हैं, तो ज़रूर आप वैसे स्टॉक सेलेक्ट कीजिए। देखिए ज़माने के साथ चलिए और आपको बताना चाहूँगा वहीं पर आपकी भलाई होगी। Thank you so much.